उत्तर प्रदेश सरकार ने ईद से पहले कहा था कि सड़क पर नमाज नहीं अदा की जानी चाहिए, लेकिन कानपुर में बड़ी ईदगाह और बाबूपुरा समेत तमाम ऐसी जगहें रहीं जहां पर सड़क पर नमाज पढ़ी गई। इसके बाद कानपुर पुलिस ने सख्त कदम उठाते हुए करीब 1700 लोगों पर, अज्ञात लोगों पर FIR कर दी है। इस बाबत हमारे साथ all India personal Muslim law board के संस्थापक सदस्य मोहम्मद सुलेमान साहब हैं, उनसे बात कर लेते हैं जो काफ़ी ज़्यादा नाराज़ दिखते हैं। सुलेमान साहब, सबसे पहले तो जो ये मामला है, इसमें कानपुर पुलिस ने जो FIR करी है उस पर आपकी प्रतिक्रिया क्या है?
मेरा ख्याल में ये FIR करने की आवश्यकता नहीं थी, इसलिए कि ट्रैफिक रूल का उल्लंघन माना जा सकता है वक्ती तौर पर, लेकिन ट्रैफिक को कंट्रोल करने का काम ट्रैफिक पुलिस का है और करती रही है। ईद से पहले रामनवमी और रामकथा का आयोजन कानपुर में हुआ। हज़ारों लोगों ने रामकथा में शिरकत की, रामनवमी के जुलूसों में शिरकत की। ट्रैफिक का डाइवर्जन करना पड़ा। 14 अप्रैल को अम्बेडकर जयंती थी, ट्रैफिक का डाइवर्जन करना पड़ा। और ये यथासंभव कोशिश की जानी चाहिए थी कि एक सामयिक एक चंद घंटे के लिए अगर भीड़ ज़्यादा हो जाती, ईदगाह के अंदर नहीं आ पाते। आप समझ सकते हैं आबादियाँ बढ़ी हैं, ईदगाह में इतनी क्षमता नहीं है कि सारी आबादी को समेट ले। और ईदगाह में नमाज बाद में होती है, उसके बाद कहीं नमाज मिलती नहीं है। जब ईदगाह की दीवारों तक लोग भर गए तो लोगों ने बिछा कर नमाज पढ़ ली होगी। नमाज 10 मिनट की होती है।
लेकिन सुलेमान साहब, लेकिन बात यह है कि पीस कमेटी के साथ बैठक हुई, दलीलें दी जा रही है। पहले कहा गया कि अगर नमाज किसी की छूट जाती है तो दोबारा नमाज कराई जाएगी, ये तमाम बातें रखी गई थी, तमाम प्रोविज़न रखे गए थे, फिर भी सड़क पर नमाज पढ़ी गई।
देखिए ऐसा है, मैं जो उदाहरण दे रहा हूँ कि राम कथा में, रामनवमी में भीड़ जमा हुई, राम कथा हुई, हजारों लोग शरीक हुए, वहाँ महामारी अधिनियम का कोई मुकदमा नहीं हुआ। क्या वहाँ विघ्न नहीं पड़ा? जुलूस निकले, रामनवमी के 9 दिन 10 दिन जुलूस निकलते रहे, डाइवर्जन हुआ। अम्बेडकर जयंती में कई रोड्स पे कानपुर में जुलूस निकले, आपने ट्रैफिक का डाइवर्जन किया। तो ईद वाले दिन क्या आफत आ गई थी 2 घंटे 1.5 घंटे डाइवर्जन करने में? मैं समझता हूँ ये हुकूमत का, इस शासन का एक माइंडसेट है कि सीना चौड़ा करके हम ये कहें कि हमने देखे, जैसा मुख्यमंत्री जी ने कहा कि देखा सड़क पर नमाज नहीं होने दी हमने। अरे भाई सड़क का अपवित्र हो गई, उससे लोगों ने नमाज पढ़ी, शांति की दुआएं मांगी, है? नमाज 15-20 मिनट में सब खत्म हो जाती है।
माइंडसेट की बात कर रहे हैं आप, कैसा माइंडसेट?
माइंडसेट एक पर्टिकुलर आस्था के विपरीत है इस शासन का।
और वो उससे उनके एक्शन से पता चल रहा है, हर एक्शन से पता चल रहा है कि अगर फर्रुखाबाद में ट्रेन छूटने में लेट थे, लोग आ गए थे, नमाज तबलीगी वहाँ नमाज पढ़ ली, तो उन पर मुकदमा हो गया।
यह बात तो लेकिन सुलेमान साहब नियमों कायदों की और कानून की हो रही है ना। जो पुलिस ने जिन धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है, महामारी एक्ट की बात की गई है, मुख्यमंत्री कह रहे थे कि सड़क पर नमाज नहीं होने देंगे, पुलिस के अधिकारी कह रहे हैं कि पहले पीस कमेटी से और पहले सामंजस्य बना करके कहा गया था कि सड़क पर नमाज नहीं होने दी जाएगी, लेकिन
मैं तो ये कह रहा हूँ कि ये सारा मामला हुकूमत के लेवल पे होता है, उनका माइंडसेट है पूरा। भारत हमारा धार्मिक देश है, विभिन्न धर्मों के लोग यहाँ रहते हैं और जाहिर है आबादी बड़ी है बड़े बड़े शहरों में, तो ऐसा होता है कि सामंजस्य बनाने के लिए ट्रांसपेरेंसी होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक धर्म के लिए एक चश्मा, दूसरे धर्म के लिए दूसरा चश्मा।
नाराजगी है,
हाँ, जाहिर है ये जो है, ये सरकार जो है टारगेट कर रही है एक कम्युनिटी को, हर लिहाज से ये महसूस किया जा रहा है टारगेट कर रहे हैं। एक तरफ तो आप कहते हैं साहब कि हम सबको विश्वास में लेके चलेंगे, और बार बार ये कहते हैं कि साहब हम पसमानदा को इसको साथ लेके चलेंगे, दूसरी तरफ आप पीसफुल नमाज अदा करने वालों को जेल भेजने की तैयारी कर रहे हैं। ये दोहरे मापदंड तो नहीं चलते ना। आपका यही राष्ट्र धर्म है कि एक वर्ग के लिए एक माप तराजू और दूसरे वर्ग के लिए दूसरा तराजू।
क्या करेंगे आप लोग,
हम तो भाई जाहिर क्या कर सकते हैं, ये सरकार जो करेगी हम निंदा ही कर सकते हैं इसकी कि गलत काम है, ये नहीं होना चाहिए।
क्या होना चाहिए?
होना ये चाहिए कि इन चीज़ों को ओवरलुक करना चाहिए जब तक कि कोई विकल्प ऐसा ना खड़ा हो जाए। या तो जगह दें आप इतनी, या ईदगाह कमेटी से बात कर ले कि दो नमाजें होंगी, उसका ऐलान करवा दीजिए कि एक नमाज 8 बजे होगी, एक नमाज 8:30 बजे होगी, ऐलान करवा दीजिए आप। तो इसका मतलब एम्बिगुअस नहीं रहना चाहिए, स्पष्टता होनी चाहिए। सिर्फ पीस कमेटी साहब ने मीटिंग कर ली, लेकिन ईदगाह कमेटियाँ जो हमारे कानपुर की, जाजमऊ कमेटी हो, बगाई की कमेटी हो, बेरा जाबिर कमेटी हो, ऐसा कोई ऐलान नहीं आया कि साहब दूसरी नमाज इतनी देर बाद फिर होगी।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि जानबूझ करके परेशान करने के लिए इस तरीके का काम किया गया।
हाँ, राजनीति के पॉलिटिकल एजेंडा है, स्टंट है, पॉलिटिकल स्टंट है, मैं समझता हूँ। इसकी आवश्यकता नहीं थी कि मुकदमा किया जाता।
All India Muslim personal law board के फाउंडर मेंबर मोहम्मद सुलेमान का कहना है कि इस फैसले की, इस बात की निंदा की जानी चाहिए और निंदा करते हैं वो, और ऐसा करने की ज़रूरत नहीं थी, पहले बात की जानी चाहिए थी और उसके बाद कोई काम, कोई कदम उठाया जाना चाहिए था। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।